दोस्तो जहां आपकी एहमियत ना समझी जाए वहाँ जाना बंद कर दो फिर चाहे वो किसी का घरो या किसी का दिल और दोस्तो दूसरों को देखने के बजाए आप खुद वो काम करने की कोशिश करें जिससे की दूसरे आपको देखें और देर से बनो लेकिन कुछ जरूर ब नहीं होती और किसी ने मुझसे पूछा कि पूरी जिन्दगी क्या किया तो मैंने हसकर जवाब दिया किसी के साथ धोका नहीं किया और कभी जिन्दगी का ये हुनर भी आजबाना चाहिए जब अपनों से जंग हो तो हार जाना चाहिए और दोस्तो दर्द को मुस्कुरा कर सेहना क्या सीख लिया लोगों को लगता है कि मुझे तकलीफ नहीं होती और हर चीज उठाई जा सकती है सिवाए गिरी हुई सोच के और बात अगर मतलब की हो तो सब समझ जाते हैं लेकिन बातों का मतलब समझना किसी किसी को आता है और दोस्तों सपने और लक्षे में एक ही अंतर है कि सपने के लिए बिना महनत की नीम चाहिए और लक्षे के लिए बिना नींद की महनत और दोस्तों अमीर इतने बनो कि कितनी भी कीमती चीज़ जब चाहो तब खरीद सको और कीमती इतने बनो कि इस दुनिया का अमीर से अमीर व्यक्ति भी आपको खरीद ना सके और दोस्तो जो चाहा वे मिल जाना ये है सफलता परन्तु जो मिला है उसको चाहना ये है प्रसंता और जहर में इतना जहर नहीं होगा जितना कुछ लोग दूसरों के लिए अपने दिल में रखते हैं और दोस्तो मोन से जो कहा चाह सकता है वे शब्दों से नहीं और जो दिल से धिया जा सकता है वो हातों से नहीं और दोस्तो थोड़ा छुप छुप कर खुद के लिए भी जी लिया करो क्योंकि इस जमाने में कोई नहीं कहेगा कि ठक गए हो अराम कर लो और किसी ने क्या खूब कहा है कि किसी के बुरे वक्त पर हसने की गलती मत करना ये वक्त है जनाब सब के चैरे याद रखता है और तूड जाता है गरीबी में वो रिष्टा जो रिष्टा बहुत खास होता है हजारो यार बनते हैं जब पैसा पास होता है और दोस्तो शक्से भी अकसर खतम हो जाते हैं कुछ रिष्टे कसूर हर बार गलतीयों का नहीं होता और छोड़ दिया है मैंने किसमत की लकीरों पर यकीन करना जब लोग बदल सकते हैं तो किसमत क्या चीज है और मैंने जिन्दगी से पुछा कि सब को इतना दर्द क्यों देती हो जिन्दगी ने हस कर जवाब दिया कि मैं तो सब को खुशी ही देती हूँ पर एक की खुशी दूसरे का दर्द बन जाती है और दोस्तो किसी ने सची कहा है कि लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं अगर ये भी हम ही सोचेंगे तो फिर लोग क्या सोचेंगे और दोस्तो उस जगह पर हमेशा खामोश रहना जहां दो कोडी के लोग अपनी हैसियत के गुण गाते हो और परवा करने की आदत ने तो परेशान ही कर दिया अगर बे परवा होते तो सुकून बहुत होता जिंदगी में और दोस्तो जब जब आपके खास लोग आप से दूर होने लगे तो समझ लीजिए कि उनकी ज़रूरते आप से पूरी हो चुकी है और दोस्तो एक भैतरीन बात है कि कभी किसी को जीते जी भी कंदा दे दीजिए जरूरी नहीं कि हर रस्म मोत के बादी निभाई जाए और दोस्तो पाप और पुन्य क्या है मुझे नहीं पता मुझे तो बस यही पता है कि जिस कारे से किसी का दिल दुखे वो पाप और जिस कारे से किसी के चैरे पर हसी आजाए वो पुन्य और दोस्तो अंत में बस इतना कहना चाहता हूँ कि सबसे कहना की किसमत पर इतना नाजना करे हमने बारिश में भी जलते हुए मकान देखे हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आपको मारी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताना और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी तो मैं मिलूँगा आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए मोटिवेशनल मंत्रा साइनिंग आफ